जितना एक व्यक्ति के लिए आज के समय में शिक्षा ज़रूरी है, बच्चों के लिए शिक्षा ज़रूरी है, उतना ही जो महत्वपूर्ण है या फिर इस गांव में, इस ग्राम पंचायत में रहने वाला हर व्यक्ति जो है वो खुद को खिलाड़ी समझता है, क्योंकि इस गांव में बच्चे से लेकर जब, जब वो पैदा होता है तो वो अपने मतलब माँ के पेट से ही माना जाता है कि वो खेल का एक गुर जो है वो सीख कर आता है। फिलहाल हम फिलहाल इसी के चलते जो है गुरुग्राम के खेड़ला में मौजूद हैं। सबसे पहले तस्वीर वो दिखाती हूँ कि यहाँ पे आज जो खेल एक्टिविटी जो फिलहाल चल रही है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर फिलहाल जो है खेड़ला ग्राम पंचायत के द्वारा यहाँ एक टूर्नामेंट, फुटबॉल टूर्नामेंट का जो यहाँ पर आयोजन वो है किया गया है। और ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि यहाँ पे इस तरीके की कोई टूर्नामेंट का आयोजन जो है वो किया गया है। पिछले 40 सालों से इसी तरीके से ये खेड़ला ग्राम पंचायत जो है वो खेलों में अपनी अहम भूमिका बनाती रही है और आज भी जो है इस ओपन, अ, 3 दिवसीय, अ, फुटबॉल टूर्नामेंट का जो है वो आगाज़ हो गया है। 3 दिन तक ये टूर्नामेंट जो है वो चलने वाली है और इसी के लिए ये लोग यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं। आज जो है यहाँ पे इसका ऑर्गेनाइजेशन मतलब, अ, शुरुआत जो है वो हो चुकी है। 3 दिन की टूर्नामेंट रहने वाली है। सबसे यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये है जतनवीर जी, जो कि हर, हर साल जो है वो यहाँ पर होते हैं और तीनों दिन यहाँ पर रहते हैं और देखते हैं कि बच्चों को किस तरीके से सुविधाएं मिल रही हैं, कैसा बच्चों का खेल जो है वो चल रहा है। पिछले 40 सालों से आपका गांव अहम रहा है, हमेशा ही आप लोग जो है खेलों को बढ़ावा देते हैं, चाहे वो फुटबॉल हो, क्रिकेट हो, हमेशा ही आपके गांव के अंदर जो है इस तरीके के जो टूर्नामेंट्स है वो होते रहते हैं। क्या कहेंगे?
देखिए, मैं सबसे पहले तो सरकार का धन्यवाद करूंगा क्योंकि खेलों के साथ साथ जो बच्चों को पढ़ाई और खेल दोनों को साथ साथ बढ़ाने का जो सरकार कार्य कर रही है, इसके लिए मैं सरकार का तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूँ। खेड़ला गांव की जहां बात है, मैं एक बात बता रहा हूँ, पिछले 40 साल से हमारा फुटबॉल का जो टूर्नामेंट है हर साल यहाँ होता है और इस टूर्नामेंट की वजह से ही हमारे बच्चे करीब 35 से 40 बच्चे नेशनल खेले और 6 बच्चे हमारे संतोष ट्रॉफी खेले। मैं सन 80 में खुद ये यूनिवर्सिटी जो रोहतक यूनिवर्सिटी रिप्रेजेंट किया था, उसके बाद से हमारे गांव से हर साल बच्चे जाते हैं। और पाई का गेम में तो एक ही गांव, एक ऐसा गांव है खेड़ला, जिस गांव की टीम लगातार 5 बार फर्स्ट आई। यह हम सब के लिए बहुत गर्व की और फख्र की बात है। इस टूर्नामेंट को करने में हमारा यंगस्टार क्लब का बहुत सहयोग रहा। मैं तमाम यंगस्टार क्लब के साथियों का जो समय समय पर बदलते रहते हैं, उन सब का तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूं। इन्होंने अपने अथक प्रयास से ये टूर्नामेंट को जारी रखा और ये जो टूर्नामेंट अभी पिछले बार हमने घोषणा की थी दो साल पहले कि हमारा जो स्कूल है 103 साल पुराना है, तो हमारे तीन साल <clears throat> 1920 में इस स्कूल की नींव रखी गई थी। तो वो जो नींव रखी गई थी सूबेदार फ़कीरा सिंह खटाना, मैं सूबेदार फ़कीरा सिंह खटाना को सत सत नमन करता हूँ, जिनकी सोच आज से 103 साल पहले इतनी अच्छी थी, जिसकी वजह से हमारा स्कूल बहुत टाइम पैसे पहले बना। उसकी वजह से आज हमारे स्कूल में जो बच्चे पढ़ के गए, करीब 35 कमीशन अफसर हैं, हमारे यहाँ से जज हैं, आईएएस हैं, आईपीएस हैं, तो और एजुकेशन में टीचर हैं, चाहे फिजिकल टीचर हो, और आर्मी की जहाँ बात है, आर्मी में तो हमारे सूबेदार और कैप्टन मेरे ख्याल से शायद हर घर में आपको एक या दो मिलेगा। तो इस ग्राउंड की देन है, इस स्कूल की देन है। मैं इस ग्राउंड को, जो ये नया ग्राउंड बना है, पहले हमारे जो टूर्नामेंट होते थे स्कूल में होते थे, उससे स्कूल डिस्टर्ब होता था। हमने सोचा हम अपना अलग से ग्राउंड बनाएं। तो इस ग्राउंड को बनाने में हमारी जो पंचायत है, मौजूदा पंचायत, उनका पूरा सहयोग है। उससे पहले जो सरपंच थे उन्होंने भी सहयोग किया है, और सबसे ज़्यादा जो सहयोग किया है अपने जो निजी कोष है उससे हमारे दिनेश शर्मा जो पिरामिड के चेयरमैन हैं, उन्होंने इस ग्राउंड को सबसे पहले लेवल कराया था। इस ग्राउंड में गड्ढे थे बहुत ऊंचे नीचे, उसके बाद ग्रासी ग्राउंड बनाया, और हमेशा हर टूर्नामेंट में वो अपना सहयोग करते हैं, क्योंकि वो हमारे यंगस्टर क्लब के मेंबर भी हैं। मैं उनका तहे दिल से आभार करता हूं। तमाम ग्रामवासियों का मैं धन्यवाद करता हूं, जो कि हमें ये जो टूर्नामेंट होता है सभी का सहयोग होता है। सब अपने तन से, मन से और धन से यहाँ पे सेवा करते हैं, सहयोग करते हैं। मैं आपका विशेषकर बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि आप हमारी बात को दूर दूर तक पहुंचाने का कार्य कर रही हैं बहन जी। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
Thank you. ये ये था, इन्होंने बताया कि किस तरीके से पिछले 103 सालों से स्कूल की नींव रखी गई और कैसे कैसे आज जो है इस गांव का हर बच्चा जो है वो खिलाड़ी बना है। हमारे साथ एक बुजुर्ग खिलाड़ी हैं, अपने समय में ये बेहद जो है एक अच्छे फुटबॉलर रहे हैं। तो सर आपसे जानना चाहूँगी, खेड़ला गांव का हर बच्चा खिलाड़ी है, एक अलग ही ट्यून देखो खुद ही एक राइम बन जाती है, खेड़ला का हर बच्चा खिलाड़ी, क्या कहेंगे?
मैं डॉक्टर पी एस खटाना गांव खेड़ला से बिलोंग करता हूँ। सैंतीस साल पहले मैं हालांकि गांव छोड़ गया था। हमारे यंग स्टार क्लब की जो शुरुआत है वो मैंने ही की थी। पहली बार मिस्टर जतनवीर और हम, मेरे से छोटा करतार, हम पहली बार नेशनल खेले। हमारी पहली बार खेड़ला स्कूल की टीम अठहत्तर में स्कूल नेशनल खेली। तब से लेकर के हम इंटरनेशनल खेले। उसके बाद में मैं एन आई करने चला गया। मैंने फुटबॉल में एन आई करी, एम फिल किया, पी एच डी किया, डॉक्टरेट भी मैंने स्पोर्ट्स के अंदर की। और तभी से हमारा जो यंग स्टार क्लब खेल रहा है वो बराबर टूर्नामेंट कराता रहा है। और इसमें अच्छे बच्चे भी आए हैं, हमारे कुछ बच्चे बहुत हैं जो अभी खेले भी हैं, जैसा कि कुंवर जतनवीर ने बताया।
कि ये बच्चे बाहर खेलने के लिए गए हुए थे। मैं खुद भी सी बी एस ई का कई बार ऑब्जर्वर रहा हूँ। मैं ऑल india टूर्नामेंट जितने उनमें सब में मेरा रहा था, मैं क्वालिफाइड कोच रहा हूँ इसका। वुमेन फुटबॉल एसोसिएशन का मैं जनरल सेक्रेटरी रहा हूँ फुटबॉल का। और इतने बच्चे हमारे यहाँ से निकले हैं कि मैं नहीं कह सकता, जबकि पहले खेड़ला का कोई नाम अठहत्तर से पहले नहीं था, लेकिन उसके बाद इन बच्चों ने जब से आए हैं, आज मैं ये कह सकता हूँ कि india में अगर कोई एक गांव अगर फुटबॉल खेलता है तो मैं समझता हूँ कि शायद खेड़ला उससे कहीं बेटर होगा। मैं आपका सभी का, इन बच्चों को धन्यवाद देता हूँ, रेफरी बोर्ड को जो बाहर बाहर से लोग आए हुए हैं, कम से कम डिफरेंट या कम से कम जो है ना बीस पच्चीस डिस्ट्रिक्ट से लोग बाग आए हुए हैं, उन सब का मैं आभार व्यक्त करता हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये टूर्नामेंट इस प्रकार से चलता रहेगा। आपके सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you. ये थे हमारे साथ एक बुजुर्ग जो कि जिन्होंने सबसे पहले इस खेड़ला गांव के अंदर जो है, अ, यहाँ पर, अ, फुटबॉल की जो शुरुआत है वो की थी। या आप, अ, संतोष ट्रॉफी यहाँ पर खेल कर आए हैं, है ना?
संतोष ट्रॉफी।
तो किस तरीके से गांव का सहयोग हमेशा आपके साथ रहा है?
एक्चुअली मेरा नाम वीरेंद्र है, मैं फुटबॉल यंग स्टार क्लब का एक प्लेयर हूँ। हमारे यहाँ पे फुटबॉल के जो सीनियर प्लेयर हैं, बाबूजी जतनवीर है, प्रताप मास्टर जी है, और बहुत सारे सीनियरों से हमने देख के यहाँ पे फुटबॉल चलाया हुआ है। हमारे गांव में इतनी लगन और मेहनत है कि यहाँ का हर बच्चा अपने फुटबॉल के लिए अपना सारा काम छोड़ के सारा तत्पर रहता है। और यहाँ पे जो बढ़ावा दिया गया है, जैसे अभी भाई संतराम है, पहले सरपंच तो यहाँ पे बहुत सारे हुए हैं, मगर स्पोर्ट्स को बढ़ावा देने वाले बहुत कम हुए हैं। इस भाई का अपना जुनून जोश इतना है कि अपना सारा वर्क बच्चों के लिए, सामाजिक कार्यों के लिए आगे बढ़ के काम कर रहा है, जिसकी वजह से आज ये टूर्नामेंट बहुत आगे है। और इसी में हमारे एक भाई हैं पिरामिड ग्रुप के दिनेश चेयरमैन भाई, उनके सहयोग से ये स्टेडियम बना है। उन्होंने हर टूर्नामेंट में अपने निजी कोष से बहुत पैसा देके बच्चों को आगे तक के लिए सारी सुविधा मुहैया कराता है, और वो भी पूरे गांव के लिए। और उनका अब ये जो फुटबॉल का स्टेडियम है, उनके बाबा के नाम पे, सुखपाल पंडित जी के नाम पे रखा गया है। और ये आगे सारी सुविधाएं सुचारू रूप से इसमें जो भी कमियां हैं वो अपने उससे चलाएंगे।
बिल्कुल, ये थे, अ, खिलाड़ी जो इस गांव में खेल चुके हैं। अब हमारे साथ वो है जिनकी वजह से आज, पहले आपको बता दूं कि स्कूल के अंदर कार्यक्रम रखा जाता था, स्कूल के ग्राउंड के अंदर फुटबॉल का मैच जो है, और जितने भी स्टेट थे वो आते थे, यूपी हुए, चंडीगढ़ हुआ, दूर दूर से पंजाब हुआ, राजस्थान हुआ, वहाँ वहाँ से जो है प्लेयर्स आते थे और फुटबॉल खेलते थे। लेकिन सबसे पहले तस्वीर दिखाती हूँ, ये देखिए, ये एक नया ग्राउंड जो है वो गाँव के अंदर, अ, बन चुका है और अब की बार जो है इसी गाँव के अंदर ये टूर्नामेंट जो है वो होने वाला है। किसकी वजह से हुआ है वो बताती हूँ, क्योंकि, अ, सरपंच जो हैं वो अभी एक साल पहले ही संतराम खटाना जो है वो बने हैं। आपने किस तरीके से सोचा कि गांव पहले तो स्कूल के अंदर हुआ करता था, लेकिन अब जो है एक अलग से ग्राउंड आप लोगों ने बनाया है, तो किस सोच के साथ, क्योंकि आप खुद एक प्लेयर हैं, है ना, तो किस तरीके से आप बच्चों के लिए सोचते हुए नजर आ रहे हैं और कैसे, अ, एक नया ग्राउंड, अ, एक साल के अंदर आपने बना के दिया है?
देखिए, जो हमारा पहला ग्राउंड था उसमें हमें एक परेशानी आती थी कि उसमें जो बच्चे पढ़ते थे तो वहाँ डिस्टर्बेशन चलता था।
जी।
हमारे पास ज़मीन थी, हमने अपने भाई दिनेश चेयरमैन से बात की कि बच्चों के भविष्य के लिए कि चेयरमैन साहब थोड़ा सा बच्चों के लिए आप करें, क्योंकि वो यंग स्टार से भी जुड़े रहे हैं और गांव से बिलोंग करते हैं और आज वो बहुत बड़ी एक हस्ती बन चुके हैं। उन्होंने हमारी बात को रखा और उन्होंने ये जो सारा समतल करा के जो आप घास देख रहे हैं सब उन्हीं की देन है। और जो बाउंड्री पूर्व सर रहे नरेंद्र जी ने कराई और बाकी जो भी यहाँ पे जो कमियाँ थी वो हमने अभी दो तीन महीने में बिल्कुल करा के तैयार करा दी। आगे भी स्टेडियम में जो भी कमियाँ हैं हम अपने पंचायत की तरफ से इसको सुचारू रूप से केयर करेंगे इसकी। और दिनेश जी ने भी बोल दिया है कि जहाँ भी मेरी ज़रूरत होगी मैं हर तरह से बच्चों के साथ हूँ और गांव के साथ हूँ। मेरे लिए कहीं भी कोई आप कहोगे मैं तैयार रहूँगा हमेशा।
किस तरीके से सुविधाएं जो है वो ग्राम पंचायत के द्वारा और जो स्टेट के बच्चे आए हैं फुटबॉल खेलने के लिए, क्योंकि सर्दी का मौसम है, कोहरा इतना ज़्यादा है, किस तरह की सुविधाएं जो है वो ग्राम पंचायत उनको दे रही है?
हमने यहाँ पे कम से कम लगभग दस ग्यारह रूम हमने अवेलेबल करा के उनके लिए पूरा रज़ाई गद्दे का प्रबंध करा के और खाने का पूरा प्रबंध, चाय नाश्ते का पूरा प्रबंध ग्राम पंचायत की तरफ से और गांव की तरफ से किया हुआ है। और किसी भी जो भी बाहर से लोग आए हुए हैं हमारे लिए अतिथि हैं, उनको कहीं भी कोई कठिनाई का सामना नहीं करना पड़ेगा। उसके पूरा पूरा गांव सहयोग कर रहा है और सभी ग्रामवासियों का इस चीज़ के लिए तहे दिल से, इस कमेटी के लिए तहे दिल से धन्यवाद देना चाहता हूँ।
बिल्कुल, आपने सुना कि सरपंच ने बताया कि किस तरह की सुविधाएं जो हैं वो ग्राम पंचायत के द्वारा दी जा रही हैं। कोच हमारे साथ हैं। बच्चों को ट्रेंड करना किस तरीके से, बच्चों में जुनून होता है, आप खेड़ला में बच्चों को ट्रेंड करते हैं, किस तरीके का जुनून जो है वो बच्चों में पाया जाता है? खेड़ला के बच्चों की अहम बात करूँ।
जी देखिए, जहाँ खेड़ला के इन बच्चों की बात है तो ये खेड़ला की जो टीम है आज दिल्ली एनसीआर में आज किसी भी प्राइवेट एक एक स्कूल में बड्डे में हर में टूर्नामेंट होता, सभी को मालूम है कि खेड़ला के में क्या कैपेसिटी है, कितना टैलेंट है खेड़ला के बच्चों में। और इनको ना अभी टैक्टिकल लेवल की अगर ट्रेनिंग ना, स्ट्रेंथ के साथ साथ टैक्टिकल लेवल की अगर इनको ट्रेनिंग की अभी ज़रूरत है तो उसके लिए हमारा सरपंच साहब के थ्रू कई कई क्लबों में बात चल रही है, उन क्लब से हम यहाँ पे एक रेजिडेंस एकेडमी की स्थापना करवाने का भी यहाँ पे, जिससे कि बच्चे आई लीग के लिए क्लब रजिस्ट्रेशन हो यहाँ से और आगे जाए। उसमें भाई दिनेश शर्मा जी का, क्योंकि कुछ भी चीज़ बिना पैसे के नहीं होती और राजनीतिक सहयोग चाहिए, राजनीतिक सहयोग के लिए बाबू जतनवीर जी, सरपंच साहब और ये सब के सब इसमें अभी हम क्लब बना के इसका बाकायदा इसका आगे लेवल पर ऊपर लेवल तक ले जाने का इसका प्रोग्राम है।
Thank you. ये थे हमारे साथ कोच और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दूर दूर से, सर सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगी, आप कहाँ से यहाँ पर खेड़ला गाँव में आए हैं?
जी देखिए, मेरा नाम सुभाष है और मैं जींद से आया हूँ और लगभग पिछले पंद्रह से सोलह साल हो गए मेरे को लगातार आते हुए। यहाँ का ये जो टूर्नामेंट है हरियाणा का सबसे बेस्ट टूर्नामेंट है जी। खाने पीने की, खिलाड़ियों के रहने की सुविधा सबसे बेस्ट होती है। मैं हरियाणा में हर जगह रहता हूँ, दिल्ली भी जाते हैं, राजस्थान, पंजाब भी खिलाने जाते हैं, लेकिन यहाँ का टूर्नामेंट की मतलब बात ही अलग है।
बात ही कुछ और है, सारी फैसिलिटीज़ यहाँ पे बच्चों को मिलती है।
जी बिल्कुल बिल्कुल मैम, जो ये मैनेजमेंट है, कमेटी है, हर मेंबर दिल से लगा होता है, कोई मतलब किसी चीज़ की कमी रहने नहीं देते।
हाँ जी।
Thank you. ये थे हमारे साथ। और देखिए ये जो है ये वो बच्चे हैं जो कि पिछले कई सालों से जो है यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं और फुटबॉल जो है खेलते हैं। बेटा आप खेड़ला गई हो, तो कैसी फैसिलिटीज़ जो है ग्राम पंचायत के द्वारा आप लोगों को मिलती है?
यस मैम। ये यहाँ पे हमारे पास बहुत अच्छी बस है।
अच्छी मिलती है, खिलाया अच्छे तरीके से जाता है।
यस यस
हाँ, तो लगातार आपकी जो प्रैक्टिस है वो चलती रहती है, वो सरपंच जो ग्राम पंचायत है गांव द्वारा ही कराई जाती है।
यस मैम चलती है। यस।
ठीक है, तो अच्छा है सब कुछ अच्छा है।
हाँ।
हाँ, तो आप देख सकते हैं कि ग्राम पंचायत के बच्चे भी जो है वो बेहद खुश है। आपको बता दूं कि फिलहाल जो है ये ऊपर ओपन टूर्नामेंट रखा गया है, तीन दिवसीय टूर्नामेंट है और यहाँ पर जो है मैदान बिल्कुल तैयार है, बॉल बिल्कुल तैयार है और इसी अब जो है इस टूर्नामेंट की जो तैयारी है, जो शुरुआत है वो होने वाली है। खास तौर पर यहाँ पर खास तौर पर यहाँ पर जो है एम्बुलेंस की सेवा भी जो है वो यहाँ पर है, ताकि जो अगर बच्चों को जो फर्स्ट एड की जो ज़रूरत है वो मिलेगी तो भी जो है यहाँ पर आ, आ, उन लोगों को फर्स्ट एड की सुविधा जो है वो सही समय पर मिल सके। सभी सुविधाएं जो है वो यहाँ पर तैयार है और आप देख सकते हैं अब जो है मैच की मैच की जो शुरुआत है वो अब हो जाएगी। और अब जो है यहाँ खेड़ला, आज सबसे पहले बस यही जानूंगी कि कौन सी टीम के बीच में जो है मुकाबला होने वाला है, कौन कौन सी टीम के बीच में मुकाबला होने वाला है सर?
ये खेड़ला है, ये, ये धनकोट और वर्सेज खेड़ला का मैच हो रहा है जी, पहला ही मैच शुरुआत।
अच्छा, तो धनकोट की टीम से जानना चाहूंगी कैसी सुविधाएं खेड़ला ग्राम पंचायत के द्वारा मिलती हैं?
बहुत बढ़िया सुविधा है। हम तो यहाँ पर मतलब पहली बार आए पर यहाँ के सुन यहाँ पर जैसा एक्सपीरियंस लोग बताते हैं कि यहाँ पर हर साल मतलब टूर्नामेंट वगैरह होते रहते हैं। तो हम ये सोच के इस बार अपने किस्मत आजमाने आए हैं।
अच्छा, किस्मत आजमाने आए हैं। चलिए देखते हैं अब की बार इनकी किस्मत जो है वो साथ देती है। बेस्ट ऑफ लक आप दोनों ही टीमों को। अब देखना ये होगा कि खेड़ला का जो टूर्नामेंट है वो तीन दिवसीय किस तरीके का रहता है। हालांकि जो जीतने वाली टीम है उसके लिए एक प्राइज भी रखा गया है जो कि हर खेल में जो है वो रखा जाता है। लेकिन खेल एक ऐसी चीज़ है, चाहे हारे या जीते, लेकिन उसमें जो खेलने की खुशी है वो अलग ही तरीके की होती है। अगर आप भी अपने आसपास खेलों को बढ़ावा देना चाहते हैं तो इस इस पर कमेंट ज़रूर करें, खबर को शेयर इतना करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है खेलों को प्रोत्साहित जो है वो कर सके। साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
आपको बताया जाएगा।